So what is up guys, you are watching Tech Guru Khushal और मेरा नाम है खुशहाल नागपाल। सो गाइस, unboxing के लिए हम नहीं रुकेंगे, इस बार मैं लेके आया OnePlus Nord के unboxing और मैं शूट भी उसी मोबाइल से कर रहा हूँ कि मैं इससे आपको भी पता चल जाएगा इसके नॉइज़ और थोड़ा सा जो मतलब व्यूज़ और फोटो के हिसाब से, भाई मेरे हिसाब से तो क्लैरिटी तो काफ़ी बढ़िया आ रही है। गाइस बिना टाइम वेस्ट करते हैं अपने unboxing समझ है।
गाइस ये हमारे पास OnePlus Nord का बॉक्स आ चुका है, जिसमें इधर OnePlus लिखा हुआ है और इधर तीन बार नोड लिखा हुआ है और इधर एक छोटी सी OnePlus की बड़ी प्यारी सी ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है। सो गाइस इसके बारे में हम आगे बढ़ते हैं तो बैक के कंटेंट्स के बारे में देखते हैं। अभी मेरे पास ऐसे ही आया था भाई, ऐसे ही इसका कलर जो भी था। गाइस इसके अंदर है grey ash colour, two fifty six G B और बारह जी बी की रैम, जो हमको देखने पे ही पता चलेगा कितना बढ़िया है और कितना है। तो बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं भाई अपनी unboxing को शुरू। गाइस सबसे पहले तो यार ये जो नोड आपको इस समय दिख रहा है, हमने इसको खोल के साइड में रख दिया। और गाइस अगर हम इसको निकालें तो इसके अंदर आपको एक ऐसा सा कंपोनेंट देखने को मिलेगा, the OnePlus Nord the the way Nord, मतलब नोड इस तरफ है।
The OnePlus Nord the the way Nord
और इससे देखने पे तो यही लग रहा है कि गाइस इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इनबिल्ड, मतलब फिंगरप्रिंट सेंसर देखना पड़ेगा टच वाला। इस सेक्शन को हम आगे रखते हैं। सो गाइस अब इसके अंदर आगे हमें ये सेक्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर हमें पता है केसेस वगैरह ही होंगे, और इसको हमने निकाल लिया। सो गाइस इसके अंदर एक आपको केस और एक और सेक्शन देखने को मिलता है। जो गाइस जो केस है, इस केस की क्वालिटी का जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी लग रही है। एक टेक्सचर का डिज़ाइन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, जो काफ़ी अच्छी बात है। और गाइस अगर हम इसको खोल के देखें तो इसके अंदर कुछ नोट्स के स्टिकर, अभी नोट भी एप्पल की कॉपी करना थोड़ा बहुत स्टार्ट कर रहा है। और कुछ ज्ञान की बात है जो हमें साफ सी बात है पढ़ने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, साफ सी बात है। इसको साइड में रखते हैं। और गाइस अगर इसके मेन कंपोनेंट्स, अब बाकी बचे हुए कंपोनेंट्स के बारे में बात करूँ, गाइस इसके अंदर आपको एक टाइप सी वाली डाटा केबल देखने को मिलती है, जो टिपिकल OnePlus के स्टाइल में आई हुई है, जो काफ़ी अच्छी है। और गाइस इसके अंदर एक आपको चार्जर देखने को मिलता है, जो एक वॉप चार्जर है, रैप चार्जर है, जिस जो सो गाइस ये जो है थर्टी वोल्ट का चार्जर है। इस समय अगर मैं आपको दिखाऊँ फोकस करके तो ये थर्टी वोल्ट का चार्जर आपको इसके अंदर देखने को मिल रहा है।
करके तो ये थर्टी वोल्ट का चार्जर आपको इसके अंदर देखने।
ये हमारे पास है OnePlus Nord। अगर इसके बैक कलर के बारे में बात करा जाए तो बहुत बढ़िया कलर लग रहा है, और देखें तो काफ़ी अच्छा और एक बड़ी अच्छी पैनल आपको स्क्रीन वगैरह काफ़ी सही बढ़िया सी देखने को देखने को मिल रही है यहाँ पे। गाइस पहली बात करते हैं थोड़े इसके ओवरव्यू के बारे में। तो गाइस इसके अंदर आपको एक तो टाइप सी पोर्ट, उसके साथ में आपको माइक्रो होल और उसके साथ में एक सिम ट्रे देखने को मिलेगी, और इसके बाद में एक स्पीकर ग्रिल है।
जो काफ़ी सही लग रहा है भाई। मतलब जो इसमें जो साइड की जो लुक है ना, पीछे पॉलीकार्बोनेटेड ग्लास मतलब ग्लास के साथ थोड़ा प्लास्टिक फील और साइड में पूरा मेटल दिया हुआ है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और गाइज़ अगर इस साइड में मैं बात करूँ तो गाइज़ इस साइड में है एक ये वाइब्रेट और साइलेंट बटन और ये पावर की, और इस साइड में आपको देखने को मिलता है वॉल्यूम अप एंड डाउन लोकर और ऊपर एक सेकेंडरी माइक्रो होल, जो काफ़ी अच्छी बात है। तो गाइस ये गाइस इसके ओवरव्यू के बारे में तो बात हो गया, पर इसकी थोड़ी स्क्रीन के बारे में बात कर ले तो गाइस इसके अंदर आपको एक एमोलेड 6.44 इंचज़ की 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले वाली देखने को मिलती है। मतलब गाइस 90 हर्ट्ज़ के हिसाब से तो सोच लो कितना मक्खन चलने वाला है ये। और इसके अंदर टोटल पाँच नहीं छः कैमरा है। मतलब फ्रंट में आपको दो कैमरा देखने को मिलेंगे और बैक साइड में आपको चार देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा बैक साइड में थोड़ा मैं फटाफट आपको बताता हूँ, फिर इसके कैमरा टेस्टिंग की तरफ से बढ़ेंगे। तो गाइज़ अगर इसके बात करें तो गाइज़ फर्स्ट वाला है ultra wide angle eight megapixel का 119 डिग्री का अल्ट्रा वाइड शॉट्स लेने के लिए, और सेकंड नंबर पे है 48 मेगापिक्सल का सेंसर जो सोनी का I M X five six eight वाला सेंसर है, जो 48 मेगापिक्सल पे जाने की ज़रूरत नहीं है, और जो कैमरा की जो क्वालिटी आएगी सबसे बेस्ट होएगी। तो गाइज़ इसके नीचे है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और उसके नीचे है 2 मेगापिक्सल का माइक्रो। अगर माइक्रो की जगह टेलीपोर्ट होता तो काफ़ी अच्छी बात होती, और एक फ्लैश लाइट यहाँ पे। सो गाइज़ आगे की तरफ है दो कैमरा, जो है जो है 32 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 8 मेगापिक्सल का 105 डिग्री का अल्ट्रा वाइड कैमरा। और गाइज़ अगर स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें तो गाइज़ इसके अंदर बेजल्स तो मतलब ना के बराबर ही है, और इसमें मेरे को सबसे अच्छी बात लगी कि इसके अंदर चिन नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि हालांकि ज़्यादातर फ़ोनों में चिन आपको देखने को मिलती है और इसके अंदर चिन नहीं है। गाइज़ बढ़ते हैं इसके अब थोड़ी कैमरा टेस्टिंग की तरफ। सो गाइज़ अब इसको थोड़ा सा कैमरा टेस्टिंग की तरफ बढ़ते हैं। एक मैं इसके डब्बे की फ़ोटो लेके देखता हूँ, जो एक अगर सिंगल में बात करें तो टू एक्स है, एक अल्ट्रा वाइड शॉट्स भी आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। मैं फ़ोटो की क्वालिटी के बारे में बताऊं तो गाइज़ जो फ़ोटो की क्वालिटी है ना भाई, वन प्लस से आप जितनी एक्सेप्ट करोगे उतनी ही आएगी। और जो कलर ऑप्टिमाइजेशन है मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। अब गाइज़ मेरा सबसे ज़्यादा मेरा मन कर रहा था गाइज़ फ्रंट कैमरा को टेस्ट करने का, मतलब गाइज़ फ्रंट कैमरा को टेस्ट करने का मेरा बहुत ज़्यादा मन कर रहा था। मैं फ्रंट कैमरा को टेस्ट करता हूँ। सो गाइज़ इस समय आप देखोगे, इस समय मैं सिर्फ नॉर्मल एक फ़ोटो ले रहा हूँ। सो गाइज़ आप देखोगे भाई इसकी ऑप्टिमाइजेशन जो पिक्चर क्लैरिटी है वो बहुत बढ़िया है, आपको इस समय देखने को मिल रही है। और गाइज़ इसके अंदर आपको एक फ्रंट के अंदर भी अल्ट्रा वाइड मोड है, उसको टेस्ट करके देखते हैं। मैंने उसी एंगल पे फ़ोटो लगा के रखी हुई है पोर्ट्रेट मोड के अंदर। गाइज़ अगर आप पिक्चर की ऑप्टिमाइजेशन की बात करें ना तो पिक्चर की ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी सही लग रही है, इसने बैकग्राउंड वगैरह सही कैप्चर करा हुआ है। सो गाइज़ इसके अंदर पोर्ट्रेट मोड है, मैं पोर्ट्रेट मोड भी एक बार ज़रा थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं।
गाइज़ इसका जो पोर्ट्रेट मोड भाई वन प्लस का सबसे बेस्ट लगता है मेरे को। मैंने जितने भी आज तक फ़ोन जितने भी ट्राई करे हैं और फ़ोन बहुत बढ़िया फ़ोटो निकल के आ रही है। और यही था कैमरा की टेस्टिंग के बारे में। हम इसका थोड़ा मैक्रो वगैरह सब टेस्ट करेंगे। इसके अंदर आपको काफ़ी सारे और भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि पैनोरामा हो गया, टाइम लैप्स हो गया और स्लो मोशन हो गया और वीडियो मोड हो गया, फ़ोटो तो है ही, पोर्ट्रेट हो गया, नाइट नाइट्स के भी हो गया और प्रो मोड हो गया। तो काफ़ी अच्छी बात है, अच्छे खासे आपको देखने को मिल रहे हैं। गाइस एक 90 हर्ट्ज का पैनल होने से बड़ा मज़ा आ जाता है। गाइस देखो कितना स्मूथनेस बढ़ जाती है और जो रिफ्रेश रेट जो 90 हर्ट्ज़ का है पैनल जो काफ़ी अच्छा। और एक तो लेकिन इसमें एक बात है कि बैटरी कम होने के साथ साथ थोड़ा सा बैटरी कंज्यूमिंग भी बन जाता है ये फ़ोन। तो फिर भी मैं देखो इतनी देर से करूँ, मेरे को मज़ा बड़ा आ रहा है करते हुए। सो गाइस काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई 5G processor से होता क्या है। इस 5G processor से ये होता है कि इंडिया में अभी तक 5G आया नहीं, लेकिन 5G processor से ये होता है कि थोड़ी सी जो स्पीड होती है वो तेज़ हो जाती है और उसके साथ साथ थोड़ा सा जो डाउनलोडिंग और कुछ थोड़े बहुत चीज़ें जो होती है, जो मतलब जो वाईफाई से रिलेटेड होती है, नेटवर्क से रिलेटेड होती है, वो थोड़ी तेज़ हो जाती है। इसलिए इसके अंदर एक powerful 5G mid range processor है, स्नैपड्रैगन 765G। ये पार्ले जी का छोटा भाई है। सो गाइज एक आखिरी टेस्ट रह गया, वह साउंड टेस्ट फटाफट कर लेते हैं। गाइज ये ओहो, सब्सक्राइब बटन नहीं छोड़ना, सब्सक्राइब कर लो फटाफट और बेल आइकन को भी ऑल कर लो। सो गाइज ये मेरी वीडियो आपने नहीं देखी तो देख लेना। Sound test.
What is up guys, you are watching Tech Guru Khushal और मेरा नाम है खुशाल नागपाल। सो गाइस वीडियो आ चुकी है और ये वीडियो पे मतलब इस टॉपिक पे वीडियो आना बहुत ज़रूरी था, जब आप ऑलरेडी यार थंबनेल लेके जान चुके हो। इस WhatsApp privacy policy
Guys sound काफ़ी बहुत बढ़िया साउंड इसमें से, मतलब बेस लाउडनेस बहुत बढ़िया है इस फ़ोन का।
होप सो गाइस आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना गाइस। ये मेरे को स्टेबलाइजेशन OnePlus Nord की बहुत अच्छी लगी। मैं इस समय OnePlus Nord से शूट कर रहा हूँ, आप मेरे को बताना कैसे लगा। और गाइस मिलता है आपको अगली वीडियो में।